चलिए बच्चों आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज इरोडोव के चैप्टर वन का क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। अच्छा सवाल है, बड़ा बढ़िया सवाल है, हमें इसमें हल्का सा सोचना भी पड़ेगा। एंड, uh, देखिए, एन elevator कार, बड़ा elevator कार मतलब लिफ्ट, ठीक है। An elevator car whose floor to ceiling, बड़ा फ्लोर से सीलिंग तक का जो सेपरेशन है वो मुझे, uh, टू पॉइंट सेवन मीटर दे रखा है, इज असेंडिंग, बड़ा ऊपर जा रहा है, with acceleration one point two metre per second square. Two seconds after the start a bolt begins falling from the ceiling of the car. बड़ा elevator का जो सीलिंग है वहां से एक बोल्ट गिरता है, ठीक है। Find the bolt's free fall time, मतलब कितनी देर में बड़ा वो सीलिंग से आ चलते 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 फ्लोर से टकराएगा, वो टाइम निकालना है। The displacement and distance travelled by the bolt during the free fall in the reference frame fixed to elevator shaft. Elevator shaft कहने का मतलब है ग्राउंड, ग्राउंड से देखना बेटा, ठीक। ग्राउंड से अगर देखें तो क्या होगा। चलिए बच्चों सोचते हैं, नॉट दैट टफ, कर लेंगे, सारी बातें डुएबल सी हैं, अच्छी अच्छी सी हैं, सुनिएगा। ये हमारा elevator या फिर हमारे लिफ्ट, इस लिफ्ट की जो टोटल हाइट है वो मुझे सवाल के अंदर गिवन है। This height is given as two point seven metres. बेटा इसका एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ, इसका एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ और एक्सेलरेशन की वैल्यू मेरे पास है one point two metre per second square. दो सेकेंड बाद बेटा इससे एक बोल्ट गिरता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आ, उसके, आ, सीलिंग से चलते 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 फ्लोर तक टकराने का टाइम निकालना है। ये टाइम तो अगर मैं लिफ्ट के अंदर बैठ कर अगर सॉल्व करूँ ना तो भी आसानी से आ जाएगा। लिफ्ट के अंदर बैठ के सॉल्व करने से ऑब्वियस बात है, बट थोड़ा सा, आ, कैलकुलेशन आसान पड़ेगी। देखना, बोल्ट यहाँ से छूटा, बोल्ट ड्रॉप हुआ है, ड्रॉप हुआ है तो उसकी वेलोसिटी वही होगी जो लिफ्ट की है। किसी भी चीज़ को अगर आप ड्रॉप करते हो तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी वही होती है जो ड्रॉप करने वाले की होती है। तो यहाँ पर तो ऑब्वियस बात है लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रहा होगा तो इस बोल्ट की वेलोसिटी भी ऊपर की तरफ ही होगी। लेकिन हम देख कहाँ से रहे हैं, लिफ्ट से देख रहे हैं। हम सारा सारा अरेंजमेंट जो है वो एक बार हम with respect to lift analyse कर रहे हैं। अगर मैं with respect to lift analyse करूँ तो लिफ्ट के रेस्पेक्ट में तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है, लिफ्ट से तो छूटा है तो जो वेलोसिटी लिफ्ट की वही वेलोसिटी इसकी, तो लिफ्ट के रेस्पेक्ट में तो इसकी वेलोसिटी ज़ीरो। ग्राउंड के रेस्पेक्ट में इसका एक्सेलरेशन हम जानते हैं नीचे की तरफ जी है, लेकिन हम सारा का सारा मोशन एक बार कहाँ से देख रहे हैं, लिफ्ट से। लिफ्ट के रेस्पेक्ट में अगर देख रहे हैं तो रिलेटिव एक्सेलरेशन निकालने के लिए लिफ्ट के एक्सेलरेशन को उल्टा करके जोड़ दो, तो जी तो नीचे था ही था, ए नीचे और आ गया, कुल मिलाकर इस बोल्ट का एक्सेलरेशन आ गया नीचे की तरफ जी प्लस ए।
और ये बोल्ट चलते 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 कभी न कभी फ्लोर से टकराएगा। फ्लोर से किस टाइम पर टकराएगा वो टाइम हमसे पूछा है। हम सीधा का सीधा फॉर्मूला लगा सकते हैं root two H upon G. अगर वो ना समझ में आए तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ बेटा नीचे की तरफ displacement है एच, इनिशियल वेलोसिटी है, रिलेटिव displacement है एच, इनिशियल रिलेटिव वेलोसिटी है ज़ीरो, प्लस हाफ इंटू नीचे की तरफ एक्सेलरेशन है मेरे बच्चे जी प्लस ए मल्टीप्लाइड बाय बेटा टाइम का स्क्वायर, और हमारे पास टाइम की वैल्यू आ गई under root of two H upon G plus A. ये फॉर्मूला हम डायरेक्ट भी लगा सकते थे क्योंकि हमें पहले से फॉर्मूला याद है कि इनिशियल वेलोसिटी अगर जीरो हो तो नीचे आने का time root two H upon G होता है, बस यहाँ पर जी की जगह जी प्लस ए आ गया। सर वैल्यूज़ पटकनी बेटा, वैल्यूज़ रखूँगा तो two times what is H, H is two point seven, G बेटा नाइन पॉइंट एट लेना, nine point eight plus one point two, इसको सॉल्व कर लेना, शायद बेटा ये point seven metre, sorry point seven second आएगा। चेक कर लेना एक बार, वैल्यूज रख के एक बार चेक कर लेना, शायद बेटा पॉइंट सेवन सेकेंड आपका टाइम पीरियड आ जाएगा। ठीक है बच्चों। The displacement and distance, uh, covered by the bolt during the free fall in the reference frame fixed to the elevator shaft. बेटा elevator shaft मतलब ये elevator जिस shaft से जोड़ रखा है उसके रेस्पेक्ट में, मतलब ग्राउंड के रेस्पेक्ट में। ग्राउंड के रेस्पेक्ट में मुझसे पूछा है कि इसका displacement और डिस्टेंस ट्रेवल्ड क्या होगा, क्योंकि elevator के शाफ्ट में तो सोचना बहुत ही आसान काम था। elevator के रेस्पेक्ट में तो ये वाला बोल्ट चलते चलते नीचे आ गया, तो elevator के रेस्पेक्ट में तो अगर तुम मुझसे पूछते कि displacement कितना है तो मैं बोलता नीचे की तरफ 2.7 मीटर। elevator के रेस्पेक्ट में डिस्टेंस ट्रेवल कितनी है वो भी 2.7 मीटर। हमें ये दोनों चीज़ें कहाँ से पूछी है? ग्राउंड से पूछी है। तो चलिए उसको करते हैं। एक मैं यहाँ पर एक छोटी सी कैलकुलेशन और कर लूँ। अगर मैं ग्राउंड से बैठकर देखूँ, अगर मैं ग्राउंड पर बैठकर देखूँ तो दो सेकंड बाद जिस टाइम पर ये सारा सारा इवेंट हुआ है उस टाइम पर इस लिफ्ट के पास ग्राउंड के रेस्पेक्ट में एक वेलोसिटी होगी, उसकी वेलोसिटी की वैल्यू होगी v is equals to u plus acceleration into time. But what is acceleration? Acceleration is 1.2. What is time? Time is बेटा 4.2.4 मीटर पर सेकेंड। चलिए अगले पेज पे आते हैं। ये रही बेटा आपकी लिफ्ट, यहां कहीं बेटा मैं यहां से देखा, लिफ्ट की वेलोसिटी ऊपर की तरफ है 2.4 मीटर पर सेकंड इस टाइम पे, कब? दो सेकंड पे। और हमारे पास ये बेटा आपका आ, क्या कहते हैं वो आ, बोल्ट है बेटा। ग्राउंड से अगर देखता हूँ तो अगर लिफ्ट की वेलोसिटी ऊपर की तरफ 2.4 मीटर पर सेकंड है तो लिफ्ट से छूटी हुई चीज़, लिफ्ट से जो चीज़ ड्रॉप हुई है उसकी इनिशियल वेलोसिटी भी 2.4 मीटर पर सेकंड ही होगी।
फिर ना 2.4 मीटर पर सेकंड ही होगी। यहाँ से देख रहा हूँ बड़ा सारा काम, यहाँ से अगर देखता हूँ तो इस पूरे की पूरी बॉल पर नीचे की तरफ सिर्फ और सिर्फ एक ही एक्सेलरेशन है और वो एक्सेलरेशन है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। लिफ्ट के रेस्पेक्ट में एक्सेलरेशन निकालना था तो लिफ्ट के एक्सेलरेशन को उल्टा करके हमने और जोड़ दिया था। ग्राउंड से तो इसका एक्सेलरेशन 9.8 ही है। ग्राउंड से अगर देखता हूँ तो वेलोसिटी ऊपर की तरफ है, एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है, तो ये जो आपका बोल्ट होगा ये ग्राउंड के रेस्पेक्ट में पहले ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे आएगा, फिर यहाँ कहीं ये लिफ्ट से टकरा जाएगा। सर लिफ्ट से क्यों टकरा जाएगा? बेटा लिफ्ट भी तो इतने टाइम में ऊपर आ जाएगी ना, तो लिफ्ट भी चलते चलते यहाँ कहीं पहुँच जाएगी। ऐसे, ठीक है। टी इज इक्वल्स टू यहाँ से यहाँ तक का जो टाइम है ये मैं निकाल चुका हूँ बेटा, कितना, 0.7 सेकेंड्स। मुझसे पूछा कि displacement बताओ और डिस्टेंस ट्रेवल बताओ, बिल्कुल बताएंगे। अम, displacement तो बेटा सिर्फ और सिर्फ इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन पर ही डिपेंड करता है। Displacement के लिए हमारे पास बहुत ही आसान सा फॉर्मूला है, that is initial velocity into time plus half into acceleration into time का स्क्वायर। किसी एक साइड को बेटा प्लस ले लो, किसी एक साइड को माइनस, टोटली आपकी मर्जी है। बेटा मैंने ऊपर माइनस ले लिया और नीचे प्लस ले लिया। इनिशियल वेलोसिटी है ऊपर की तरफ 2.4, ऊपर की तरफ तो मैंने माइनस ले रखा है, तो minus two point four into time, time is point seven plus half into acceleration. बेटा एक्सेलरेशन नीचे की तरफ 9.8 है, नीचे की तरफ तुमने प्लस ले रखा है, तो प्लस 9.8 मल्टीप्लाई बाय टाइम का स्क्वायर। ठीक है बेटा, कर लिया सॉल्व। बेटा मेरे ख्याल से सॉल्व करने पर आपके पास आंसर आ जाएगा 0.7 मीटर्स रफली बेटा आपका आंसर ही आ जाएगा। पॉजिटिव आया, इसका मतलब displacement नीचे की तरफ है, होना भी चाहिए था। ये आपका displacement आ गया। ठीक है बच्चों, अगले सवाल मुझसे पूछ रखा है कि बताओ डिस्टेंस ट्रेवल्ड क्या है। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड में ऑब्वियस बात है कि मुझे ना ये डिस्टेंस और जोड़नी पड़ेगी, ये एक्स्ट्रा वाली और जोड़नी पड़ेगी। लेट्स से कि ये डिस्टेंस मेरे पास h है, तो अगर कोई मुझसे डिस्टेंस ट्रेवल्ड पूछेगा तो मैं ऐसे बोलूँगा कि h जाना और h आना, तो 2h तो यही हो गया। बेटा मैं इसको स्मॉल h लिखता हूँ यार ना, एक मिनट, हाँ मैं इसे स्मॉल h लिखता हूँ क्योंकि बेटा कैपिटल H तो अपने एक बार ना लिफ्ट की हाइट लिख दी थी, मैंने ये स्मॉल h लिख दिया। तो h जाना और h आना, फिर ये 0.7 तो अपन और ऐड कर देंगे। तो हम बड़े आराम से इस बात को कह सकते हैं कि टोटल डिस्टेंस ट्रेवल जो होगी वो एच जाना एच आना, that is 2 times of h plus of course आपका बेटा 0.7 मीटर तो पहले से है ही। ये एच बेटा, इस एच का फॉर्मूला आपको पहले से याद कर रखा है। वेलोसिटी ऊपर की तरफ हो, एक्सेलरेशन नीचे की तरफ हो, तो मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला होता है u square upon two g. तो जो भी आपकी वेलोसिटी है 2.4 ही है ना, उसका square upon 2 times g, g is बेटा 9.8 प्लस बेटा 0.7 मीटर तो है ही है। इन सबको ऐड करता हूँ थोड़ा रफली मेरे ख्याल से 1.3 मीटर आ जाता है, क्योंकि ये वाला जो हाइट है ये रफली बेटा 0.3 मीटर के आसपास आएगी। तो 0.3 मीटर ऊपर जाएगा, 0.3 मीटर नीचे आएगा, 0.6 हो गया, 0.6 के बाद 0.7 तो नीचे आना ही है, 0.6 और 0.7 कितना हो गया 1.3। ये आपकी टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड आ गई। ये डिस्टेंस ट्रेवल्ड और डिस्प्लेसमेंट ग्राउंड से देखने पर ही मुश्किल थे, लिफ्ट के रेस्पेक्ट में तो ऑफकोर्स बेटा सीधा का सीधा 2.4 मीटर नीचे आया है। आई होप बेटा आपको सारी सारी सिचुएशन समझ में आ गई होगी। बहुत ही आसान सा ये सवाल था, कोई खास इतना टफ सवाल नहीं था। आगे चलते हैं।